हाई स्टूडेंट्स, वेलकम बैक टू चौहान टूटोरियल, स्टूडेंट्स, आज हम लोग इस सेशन में SBI PO PT 2018 के कोस्टेंज को डिस्कस करेंगे, तो स्टूडेंट्स इसमें मेन है कि हाउ टू एप्प्रोच दे कोस्टेंज, जैसे मतलब इसका यह अर्थ हुआ कि जैसे हम कोई कोस्टेंज स्क्रीन पर देखते हैं, तो हमें सबसे पहले उसमें क्या देखना चाहिए, क्योंकि अगर वो हमारा first glimpse, अगर ठीक हो जाएगा न, तो फिर हम उस कोस्टेंज को बहुत तेजी से solve पर पाएंगे, अब जैसे इस में आप देखिए, इस कोस्टेंज में अब conjunction का आपको structure जानना है, तो conjunction पहले स्थान पर अगर conjunction दिखाई देए, तो आपको सबसे पहले subject प्लस भर दिखाई देना चाहिए, और उसके बाद comma और comma के बाद आना चाहिए, subject प्लस भर, तो यहां हमको दिखता है कि as soon as I opened, तो I opened तो बिल्कुल सही है, इसके बाद हम को comma आगे दिखा, तो according to structure, comma के बाद यह then या कोई other word फालतु माना जाएगा, क्योंकि comma के बाद हमको चाहिए subject प्लस भर, तो इस हिसाब से a option गया, क्योंकि इसमें then है, b option गया, क्योंकि इसमें that है, हमको सीधे चाहिए subject प्लस भर, अब subject प्लस भर c और d में है, लेकिन c और d में क्या है, word का रूप देखिए, यहाँ पर smelled है past और यहाँ पर smell है, और चूंकि open, पहली के रिया, opened है past, तो एक rule है, कि अगर पहली के रिया, अगर आपकी past हो गई, तो फिर b2, यह b2 है, तो फिर conjunction के बाद जो दूसरा word भी होना चाहिए, वो भी past में होना चाहिए, तो although भी conjunction है, तो conjunction के बाद फिर वो ही structure, subject plus word, comma, subject plus word, तो although he had, फिर इसमें बहर past है, comma के बाद अब but, तो question number one और question number two का technique एक्दम सेम है, तो but नहीं होगा, but के बाद हो जागा he was able, तो हमको he was able चाहिए, तो अब he was able करके हमारा a में answer है, तो two का answer इस हिसाब से हो जाता है a, अब यह three पर आईए, nobody can, हाँ, तो यह sentence तीन, subject plus word, से शुरू हो रहा है, और जब यह sentence बड़ा है, देखने में पता चल रहा है, तो फिर बीच में एक conjunction आना चाहिए, और conjunction के बाद आना चाहिए, subject plus word, और हम हमेशा, class में बोलते रहते हैं कि जोर हमेशा, you have to put more emphasis after conjunction, तो जोर आई the fact that, that conjunction आ गया, तो that conjunction है यहाँ पर, और conjunction के बाद Indian economy subject है, economy singular है, Indian यहाँ adjective है, economy को देखते हुए, is लगेगा, तो यह आपका R गया, और यह आपका A और C इसलिए बाहर हो गया, क्योंकि इसमें दोनों में R है, और हमको चाहिए is, अब जब हमने ध्यान से देखा, कि B मे different के साथ from है, तो हमको एक बात याद आती है, कि then के पहले, then के पहले आपको चाहिए second degree, तो यहाँ पर more different होना चाहिए था, खाली different नहीं, more, मच की जगे more, लेकिन ऐसा नहीं है, तो यह भी विकल्प option ruled out हो गया, बाहर हो गया, तो इसलिए confirm answer है D, now let us move to the next question, next question देखते हैं subject plus verb, तो बहुत चलाकी से क्या किया गया है, subject के बाद एक verb तो डाला गया है, लेकिन ये खास एक verb इन्होंने negative verb डाल दिया है, denies, negative, इसके बाद इन्होंने conjunction डाला है, और conjunction के बाद इन्होंने डाला है subject plus verb, अब हम ये गल्ती कराने के लिए क्या करेंगे, इनकी एक आदत है कि जब ये denies डालते हैं, तो अगले sentence में, इस sentence में ये कहीं not भी डालेंगे, बस हमें deny के साथ not नहीं चाहिए, इस हिसाब से यहां से not खड़ जाएगा, तो आपका answer जो है, वो बिना not वाला चाहिए, तो ये तो a गया, उसमें not है, फिर देखे और कौन सा, आपका d भी गय उसमें भी not है, तो अब हमारा answer जो है, वो या तो b पर सिमट करके रहा गया, और answer is confined to b and c, तो b and c में से answer इसमें होगा c, एक second, यहां पर रोको रोको, ये आपका एक थोड़ा सा ये, इसको हम सुधार करना चाहिए, देखे, आपका अगर हम लोग ये answer लेते हैं, एक glimpse में तो लगा कि answer होना चाहिए, लेकिन अगर आप इसमें देखे, इसमें, नंबर c में देखे, deny है, डिनाई है, लेकिन यहापर r है, तो हमने आपको क्या rule अभी उपर बताया था, पहली करिया pass, तो सारी करिया pass, तो इसलिए c भी नहीं होगा, तो इसका जो answer, better answer is b, तो अब यह question number 5, पांच में देखे, सीधे चलते हैं, underline भाग में, तो हूँ यहाँ पर connector है, तो मैं तो आपको हमेशा बोलता हूँ कि आपको सारा जोर conjunction और connector के बाद लगाना चाहिए, तो who which that connector में तीन आते हैं, who which that, जोर हमेशा इनके बाद लगता है, और इनके बाद पक्का एक गुरू लोड जान लिजे, अगर यह who which that अगर आ गए, तो इनके बाद भर्व जरूर आता है, तो मैं यहाँ लिख देता हूँ, इनके बाद वर्व, जरूर आएगा आपके sentence में, तो यहाँ लिकिन डिड है, तो डिड के साथ भी 2, भी 3 नहीं लगेगा, भी 1 लगेगा, डिड के बाद भी 1 आना चाहिए, तो लब्ल की जगे होगा लव, तो answer B, so now let us move to the next question, question number 6, despite के साथ of का प्रियोग नहीं होता है, देखें, despite में क्या खास बात है, despite बराबर होता है, in spite of, तो या तो आप despite बोल लीजे, या फिर आप in spite of बोलिए, दोनों में से कोई एक बोलि हो गया, तो इस हिसाब से हमारा जो answer होना चाहिए था, वो होना चाहिए था, despite of, sorry, या तो despite, या फिर in spite of, तो A तो गया, उसमें in spite of नहीं है, खाली in spite है, और आपका number B, जो है, ये answer आपका, despite में है, और number C, ये भी despite में है, तो अब हमको ऊपर में केवल off से objection था, केवल off से objection था, तो हमने off हटाया, अब हमारा perfect answer हो गया, despite the government's protection, तो despite the government's, तो ऐसा आपको दिया हुआ है, C में, तो 6 का answer C, अब आईए, अब हम लोग अगले question, detection of error to move करते हैं, the article है, प्रीस नाउने, प्रीस पुजारी को बोलते हैं, दोनों मिल करके subject हो गया, subject के बाद हमको verb चेक कर करके नहीं दिया, ये पूरा वो preposition type का phrase दे रहा है, expression दे रहा है, preposition, तो हमको सीध्य वर्व चेक करना होगा, तो हमने यहां देखा, where लगावा है, where नहीं, was, तो इसमें हम class में आपको बताते ही थे, कि एक structure होता है, जिसमें पहले स्थान पर noun दिया जाता है, उसके बाद preposition आता है, उसके बाद noun आता है, तो दूसरे noun के बाद एक वर्व रखा जाता है, और ये वर्व पहले वाले noun के अनुसार होता है, तो यहां पर priest के अनुसार where नहीं, was होना चाहिए, तो mistake आपका be part में है, इसी परकार से art को भी देखे, each of the employees, तो number one पर each है, तो each का अर्थ है, प्रतेक, each का अर्थ है, प्रतेक, एक-एक, तो off preposition है, off के पहले each है, off के बाद employees है, तो हम लोग employees को subject के रूप में नहीं लेंगे, हम लोग each को लेंगे, तो each के कारण अब आपका वर्व होना चाहिए, singular, तो देखो each of the employees whom the company has, तो has तो बिलकुल सही लगा है, each के कारण whom the company has chosen to take part in the international to be conducted, हाँ, अब देखो यहाँ पर इसने एक और खेल खेल दिया है, तो आईए अब ज़रा इसको diagram से समझें, अब इसको diagram से समझें, और देखें वो diagram यह है, कि अगर हम आपको कभी भी एक subject दें, noun के रूप में, pronoun के रूप में, और अगर हम verb नहीं दें, कोई preposition लगा दें, तो हमको पता है कि preposition के बाद noun आएगा, यह structure भी याद रखेगा, very important, फिर वो comma डाल देगा, फिर वो बहुत सारे सब्द बीच में डालेगा, इसको आपको नहीं पढ़ना है, फिर वो comma डालेगा, अब दूसरे comma के बाद वो verb डालेगा, तो इसको रट्टा लगा लीजे, इसको आप दिमाग में keep in mind, बहुत important, यह फसाने वाला टेकनीक है, तो यह जो second जो verb होगा, comma के बाद, यह हमेशा agree करेगा, यह हमेशा लगेगा number one के साथ, syntax एक chapter है, आपके course में, दूसरा इसका नाम है, agreement of verb with subject, उसमें इस सब टेकनीक बता ही जाएंगी, to take part in the international seminar to be conducted in the city or comma, यह second comma दिखाई दिया, और second comma के बाद, आर नहीं होगा, इस होगा, और इस भई किसके अनुसार होगा, इस जो है, वो इच के अनुसार होगा, तो यह ध्यान रखेगा, अब चले हम लो, यहां से और आगे चलते हैं, next question, needless to say, इतना तो बेकार है, क्यों यह कॉमा के बाद, no sooner, अब देखो, यहां हम लिख रहे हैं, नीचे की हो, no sooner, या फिर hardly, अगर यह आपको सब कहीं starting में दिखाई दें, तो इसमें दो बाते जांचनी आपको, आपको इनके बाद भर plus subject तो रखना ही है, लेकिन आपको no sooner के साथ conjunction भी जांचना है, तो no sooner के स साथ लगेगा, वेन, यह भी आपको चेक करना बहुत जरूरी है, तो इन में दो जगे मिस्टेक आ सकती है, तो चलो फिर से कोर्शन नमर नाइन को देखते हैं, needless to say, no sooner, very important hint, where, बच गये, all these large and rather expensive operation finished, when, अब हम तो सीधे, कंजंचन की तरफ दोड लगा रहे थे, सिर्फ पढ़ना एक आपचारिकता थी, तो when नहीं, then, क्यों आप कोई पूछेगा क्यों, क्योंकि बोलिए sooner second degree है, और second degree के साथ लगता है, then, question number 10, the prime minister, यह subject है, उसके साथ भर्व लगा है, बिल्कुल सही, has great power of implementing some useful scheme, but, तो यहाँ पर अभी हम अगर देखें, तो कंजंचन आया है, बट, अब आपको जोर बट के बाद, बट कंजंचन है, जोर लगाएगा, बट के बाद, the minister, the minister, subject होगे, ministers, subject है, यहाँ तक तो आपका सही है, यहाँ तक आपका सही है, ठीक है, इसको पहले रव कर दें, इफेस कर दें, ड या even, तो adjective class में हर batch में हमने बता रखा है, कि even के साथ, even के साथ आपको second degree का प्रियोग करना है, one off के साथ third degree, और अगर one off दिखाई दे कहीं भी, तो one off के साथ third degree, तो यहाँ greatest नहीं होगा, greater होगा, इस हिसाब से आपका गलती जो है, वो part number d में है, तो part number d, अब d जहाँ भी लिखा है, उसको मार कर दीजिए, तो 10 का answer C, 11, the blender mistake, देखो भी, blender का अर्थ खोदी है, big mistake, तो blender means big mistake, तो blender के बाद mistake मतला ही है, या तो blender बोलिए, या तो the big mistake बोलिए, दोनों एक साथ नहीं बोलिए, तो 11 का A, अब A जहाँ है, वहाँ मार कीजिए, तो 11 का answer, वैसे part number A में है लेकिन part number A, C में मार कीजिए है, तो answer C, चलो no sooner आ गया, तो हमने आपको कहा था, no sooner के साथ, दो बाते आपको धियान में रखना है, did तो बिल्कुल सहीवा भर, आगे B1 भी है, did के कारण भर का पहला रूप, ये भी ठीक है आपका, और आगे आपको then लेकिन लगाना है, तो हमको यहाँ subject, I दिखाई दे रहा है, और so, तो part number C में mistake है, और part C में है, अब आजाई कोर्शन में 13, साधहारन शुरुआ, जगन, डारेक्ट शुरुआ, जगन, शोड भर, remarkable adjective है, achievement noun है, class याद कीजिए, meant वाला noun होता है, able वाला adjective होता है, तो हम हमेशा आपको class में रटवा यहाँ, remarkable के बाद noun तो है, लेकिन यहाँ A नहीं है, तो यहाँ A आएगा, A remarkable achievement, जैसे good boy नहीं, A good boy, तो इसलिए B part में mistake हो गया, तो 13 का B, 14, अब दो ही question बचे है, आईए, she was so, तो फिर यह साधहरन शुरुआत है, she was, और was है, कोपुला भर, कोपुला भर के साथ adjective, तो stable adjective ह बाद, she बिल्कुल सही, was, कोपुला भर, बिल्कुल सही, not, एडवर्ब है, move भी वन है, और उसके बाद by है, तो जितने भी आपने पहले के record, यह सब वीडियो देखे हैं, तो उसमें आपको बात बार बार बताई है, by के पहले भी थरी, यहाँ भी लिख देता है, by के पहल भी थरी, तो इस लॉजिक से गर चले, तो move नहीं, moved होगा, तो answer C, last question, hardly पर हमने आपको बताया था, कि दो बाते चेक करनी है, hardly के बाद भर्थ, और आगे सही, pair conjunction, तो देखे, आगे then लगा है, तो then नहीं, यहाँ हो जाएगा, when, तो इस इसाब से, आपका 15 का answer, जो है, वो है, इस बात पर कम focus है, आज हमने आपको इस बात पर ज़्यादा focus रखा, कि sentence शुरू कैसे हो रहा है, उस चीज को पहले पकड़ना है, वो चीज अगर आप पकड़ लेते हैं, तो फिर आपके लिए, चीजें आसान हो जाते हैं, तो I hope इस वीडियो से आपने काफी कुछ सी को के सुड़न झांगा, को के सुड़न तांके सुड़ना है।